HELLO DOSTO, स्वागत है मेरी नई वीडियो में। तो आज हम फिर से आ चुके हैं राइज और फॉल की नई वीडियो लेके। तो आज है बारी फौजी की, fearlessandunitedguards नाम के इंडियन गेम की। तो आज है 15 अगस्त, तो एंजॉय करो। 76 साल पूरे हो चुके हैं आज़ादी को, कुछ सालों में 100 साल भी हो जाएंगे, तो एंजॉय करो। तो आज हम बात करने वाले हैं इस गेम के ऊपर, लेकिन इस गेम के ऊपर बात करने से पहले आज जो इस गेम का प्रेजेंट टाइम में हाल है वो पहले देख लिया जाए किस तरह का है। तो यहाँ पे हमने अपना प्ले स्टोर खोल दिया है, देख सकते हो कि ये मेरा प्ले स्टोर है। अब यहाँ पे हम सर्च करते हैं फौजी। भाई देखो कीबोर्ड पे मत जाना, कीबोर्ड हम फोन में थोड़ा इधर उधर टिमटाम कर रहे थे तो कीबोर्ड का थोड़ा इधर उधर हुआ। अब देखो ये थोड़ा सा इसकी रेटिंग डाउन है तो थोड़ा नीचे ही आता है। तो इसका गेम का हम लोग पहले चीजें देख लेते हैं। यहाँ पे तुम लोगों को साइज दिख रही होगी, रेटिंग दिख रही होगी, बाकी की चीज दिख रही होगी। यहाँ पे देखो ये गेम में ऐसा ऐसा ये लोग दिखा रहे हैं कि ये ये चीज मिलेगी, ये होगा, ये होगा, ऐसा ही होगा। और यहाँ पे हम थोड़ा इधर उधर कर रहे होते हैं, थोड़ी और चीजें देख रहे होते हैं, इनके कमेंट भी हम थोड़ा चेक करते हैं, कुछ खास अच्छे तो दिख नहीं रहे होते इनके कमेंट। हम मेन देखना चाह रहे हैं कि उसमें साइज कहाँ दिखा रहा है पूरा डिटेल में। तो यहाँ पे हम इसका इन्फो इन्फो भी देख रहे होते हैं थोड़ा बहुत, इन समय क्या इनकी हालत है वो आगे आप लोगों को पता चल ही जाएगा। तो यहाँ पे हम इस गेम को इंस्टॉल कर लेते हैं। ये फटाक से इंस्टॉल भी हो जाता है, जितनी जल्दी दिख रहा है तो उतनी जल्दी होता नहीं है और टाइम लगता है। लेकिन हमने इसका इंस्टॉल इंस्टॉलेशन जो था पहले ही करके रखा था, तो हमने उसको मतलब सोचे थे कि इसको दिखाएंगे, लेकिन हमने दिखाने बहुत लंबा हो जाता वो, तो हम अभी का ही है ये। यहाँ पे देखिए भाईजान ये दिखा रहा है। सबसे पहले हम इसका क्या कर सकते हैं बताओ, हम क्या करें। इसका स्क्रीनशॉट हमने यहाँ पे ले लिया, अभी तुम लोगों को बड़ा करके दिखाते हैं। ये देखो सीधे प्ले स्टोर पे रीडायरेक्शन हो रहा है। ये है इस समय इस गेम का हाल। ये एक अलग गेम है जो कि इनका मल्टीप्लेयर वर्जन है, जो कि एक्सेस में भी नहीं है। तो इस गेम की मेन हिस्ट्री पे बढ़ने से पहले हम एक साइड हिस्ट्री वाली चीज पे आते हैं, जिससे कि मतलब एक तरीके से समझ लो इस गेम की हिस्ट्री की हिस्ट्री है वो चीज, तो उस पे हम लोग सबसे पहले बढ़ते हैं। तो देखो वो जो चीज है वो मतलब एक साल है, सारा नौटंकी उसी साल हुआ था, वो था ईयर 2020, आज से 3-4 साल पहले की बात है अगर हमारी गणित सही है तो। तो उस साल देखो चाइना की वजह से हर देश जो है, अब हर देश के नागरिक जो हैं वो अपने अपने घर में बंद थे ड्यू टू कोरोना। अब सब लोग जब बंद थे तो सबके पास था फोन, और फोन में ही अब सब कुछ करना है, काम भी करना है, गेम भी खेलना है, एंटरटेनमेंट भी, सब कुछ अब फोन ही में होगा, जो होगा फोन में होगा। लेकिन फिर यहाँ पे हुई कई सारी नौटंकी अलग अलग, और फिर कई एलिगेशंस लगे चाइनीज ऐप्स और गेम्स पे कि जो लोगों का डेटा चुरा रहे हैं। अब इस वजह से उनको बैन कर दिया गया to promote Indian and own country, स्वदेशी माल जिसको हिंदी में कहते हैं, तो उसके लिए ये चीज किया गया। अब आते हैं हम लोग मेन हिस्ट्री के टॉपिक पे। तो देखो भाई जो गेम है ये अनाउंस किया गया था 2020 सितंबर में by encore game private limited, बस इतनी चीज है। अब इसके बाद लोगों मतलब कि गेम्स की कंपनी ने कहा कि ये जो गेम बनाया गया है ये एक ट्रिब्यूट है इंडियन आर्मी और मतलब इंडियन सोल्जर, जो भी कहना चाहो आर्मी का हो सोल्जर का हो, इंडियन सोल्जर्स के ऊपर टू गलवान घाटी में जो इंसिडेंट हुआ था। तो ये थी बस इतनी इसकी हिस्ट्री। अब बात करते हैं इस गेम का आगे चल के हुआ क्या, कैसे ये राइज किया, कैसे।
fearlessandunitedguards उर्फ फौजी, ये देखो नाम एकदम सिमिलर है पबजी से। कोई भी चीज बैन होती है, जैसे कि पबजी बैन हुआ है, कोई भी चीज बैन होती है और कोई भी चीज उससे रिलेटेड, उसके नाम से रिलेटेड या कुछ भी आता है, तो लोग और, लोग और हम लोगों का दिमाग एक ही चीज सोच के चलता है, वो उसी से रिलेटेड होगी या उसी की जैसी कोई सब्स्टिट्यूट टाइप की चीज होगी। लेकिन ये जो मेन कंपनी होती है ये धीरे धीरे आगे चल के पूरा मतलब एकदम स्पेसिफिक मतलब अनाउंसमेंट कर देती है कि गेम जो है एकदम डिफरेंट होने वाला है पबजी से। ये होने वाला है ट्रिब्यूट ऑफ गलवान घाटी में जो इंडियन सोल्जर्स के साथ इंसिडेंट हुआ था उसके ऊपर, उसके ऊपर ये पूरा गेम बेस्ड है, जो कि आगे चल के होता भी है। लेकिन इस गेम की मेन राइज का कारण ये था, और साथ ही साथ एक और कारण था कि ये और भी बहुत अच्छा बनेगा, मतलब काफी मल्टीप्लेयर्स मोड होंगे और अच्छे ग्राफिक्स होंगे, सब कुछ होगा, मतलब जो भी होगा अच्छा होगा। लेकिन ऐसा हुआ नहीं आगे चल के। तो जो मेन इशू है इस गेम का आगे ना बढ़ पाने का, इसका थोड़ा और डिटेल में हम लोग घुसते हैं। देखो भाई, कोई भी गेम जो होता है ऐसा ही नहीं मतलब आगे चल जाता है या कुछ भी हो जाता है, उसकी मार्केटिंग, उसकी डेवलपिंग, उसकी हर चीज भी डिपेंड करती है। लेकिन इस गेम का मेन, तुम चाहो चाहे ना चाहो, कितने यूट्यूबर्स हैं, कितने लोग हैं, सब आके ये चीज कहें कि ये गेम एकदम डिफरेंट होने वाला है। लेकिन कहीं ना कहीं हर किसी के मन में वही चीज बेस्ड था, क्योंकि नाम सिमिलर है, कई चीजें सिमिलर दिख रही हैं, तो ये पबजी का ही एक टाइप का होगा। अब मन में हर कोई कह भी रहा था डिफरेंट होगा, जो कि कहीं मान भी कई लोगों ने लिया, लेकिन कई चीज देखो उसे मानने से नहीं हो जाती, कहीं ना कहीं सबको लग ही रहा था कि उसी के जैसा होने वाला है। लेकिन जब नहीं हुआ, लोगों को इससे भी दिक्कत नहीं हुई। देखो इन लोगों ने बहुत प्रॉमिस करके बनाया था इस गेम को, और इस कंपनी का ये फ्लैगशिप टाइटल था। फ्लैगशिप बोले तो एकदम एस रैंक का, एकदम तगड़ा वाला टाइटल। लेकिन इन लोगों ने बहुत गड़बड़ी की। सबसे पहले तो बात करते हैं इसकी ग्राफिक्स हद बेकार है, मतलब एकदम ही बेकार नहीं है, ना ही एकदम एकदम मतलब ना तो क्लैश ऑफ क्लैंस की तरह है, ना तो एकदम सबवे सर्फर की तरह, उन दोनों से मच बेटर है, लेकिन वो प्रॉमिसिंग वो चीज नहीं है। और बात किया जाए इसके कंट्रोल्स, भाई कंट्रोल ना कस्टमाइजेशन का ऑप्शन है ना कुछ है, मतलब एकदम गेम को बीटा वर्जन में इन लोगों ने पब्लिक कर दिया, बस ये है, और कुछ भी इसका खास कारण नहीं था। और भी कई सारे छोटे छोटे कारण हो सकते हैं जिसको हम डिस्कस नहीं करने वाले हैं क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो सकती है, लेकिन मेन कारण जो थे वो यही सारे थे। वो जो प्रॉमिस इन लोगों ने किया वो दिया नहीं ढंग से। इसका फॉल का कारण भी वही बना जो कि अभी हमने पहले डिस्कस किया था, रॉन्ग मार्केटिंग स्ट्रेटेजी। और देखो गेम जब बीटा वर्जन में है उसमें कई सारे बग्स हैं, ग्लिचेस हैं, लैग हो रहा है किसी के फोन में, पूरी कंप्लीट स्टोरी नहीं है, एक छोटा सा कैंपेन मोड है 20-25 मिनट का। देखो तुम कैसे भी प्लेयर हो, हम जज नहीं करने बैठने वाले तुम कैसा गेम खेलते हो, लेकिन चाहे जैसा भी गेम खेलते हो हम लिख के दे रहे हैं एक घंटा के अंदर इसका गेम प्ले खत्म है भाई, फिर से सब कुछ वही चीज करो, और कुछ भी नहीं था इस गेम में, सच मैं बता रहा हूँ, सच में ऐसा ही था।
और हमने एक घंटा भी बहुत ज़्यादा ही बोल दिया, ज़्यादा ज़्यादा बीस पच्चीस से दस मिनट का अगर तुम ढंग से करो, और कुछ भी नहीं था इसमें। इसके अलावा इस गेम में सच बता रहे हैं एक चीज नहीं दी गई थी जो तुम कुछ कर सको। स्टार्ट करो, यही कैंपेन मोड खत्म। तो बीटा वर्जन ने इन लोगों ने लॉन्च किया इस गेम को। भाई तुम किसी भी चीज को बीटा में लॉन्च कर रहे हो तो बीटा में लॉन्च करो ना, पब्लिक मतलब एकदम ही लॉन्च क्यों कर दे रहे हो? बीटा टेस्टिंग में किया जाता है, लेकिन इन लोगों ने नहीं किया। अब देखो नहीं किया वो बात की बात है, वीडियो बनेगी क्योंकि ये डिजिटल इंडिया है, वीडियो भी बनी, कई लोगों ने इसका क्रिटिसिज्म भी किया जिसकी वजह से इसकी रेटिंग डाउन हुई, और रेटिंग डाउन हुई वो देखो कोई भी चीज ऐसे नहीं हो जाती। कई लोग होते हैं जो कर देते हैं, लेकिन कई लोग होते हैं जो मतलब पहले उसको टेस्ट करते हैं फिर उसके बाद ओपिनियन देते हैं। उसका कैंपेन मोड की स्टोरी बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है, इसका एक्शन भी ठीक है, लेकिन जो उसके साउंड इफेक्ट्स हैं, ग्राफिक्स है, वो सब एकदम ही बेकार है। और कंट्रोल की हम बात ही नहीं कर सकते, ठीक है फिर भी ठीक है, लेकिन उस लेवल की जो प्रॉमिस की गई थी जिस हिसाब से दिया जाएगा वो दिया नहीं गया। तो इसी वजह से ये गेम जो है ये शुरू में ही डाउन हो गया। शुरू के छह महीने भी ये ठीक से टिक नहीं पाया, इसकी रेटिंग डाउन होने लगी। और अब इस गेम का हाल ऐसा है जैसा कि हमने एकदम शुरू में दिखा दिया है कैसा है उसका हाल, समझ ही चुके होंगे हम क्या कहना चाह रहे हैं। तो यही इसकी पूरी मेन कारण थी राइज और फॉल की। इस गेम को कुछ भी किया जा सकता है, लेकिन भाई अब इस टाइम तो क्या ही किया जा सकता है। तो देखो भाई इस गेम का जो फ्यूचर है वो ब्राइट भी हो सकता है और इससे भी ज्यादा डार्क हो सकता है। वैसे इससे ज्यादा क्या डार्क होगा, जैसा कि मैंने शुरू में दिखाया चार सौ सतहत्तर एम बी इंस्टॉल भी करवा रहा है, उसके बाद ये अलग ही मतलब गेम पे रीडायरेक्ट कर दे रहा है, जो कि अर्ली एक्सेस में, जिसका अर्ली एक्सेस भी नहीं खुला है। कोई क्या करे, अगर कोई खेलना भी चाहे इस गेम को, अगर उसका मन है ट्राई करने का, तो वो वो भी नहीं कर सकता है। और दिखा दे रहा है नया वर्जन इंस्टॉल करे, भाई कैसे कोई नया वर्जन इंस्टॉल करो, हमने प्ले स्टोर से डाउनलोड किया है और वो भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग है ना कि बहुत पुरानी, भाई दो तीन दिन की पुरानी बात है बस। हम क्या करें, मतलब हम क्या, कोई भी क्या कर सकता है। अब देखो बात करते हैं ये कैसे फ्यूचर में और डेवलप हो सकता है। देखो भाई ये एक स्टोरी बेस्ड गेम बना दो, हम ज्यादा अच्छा कहेंगे। तो इसका ये, क्यों हम ये भी आगे चल के बताते हैं हम ऐसा क्यों कह रहे हैं। इसका एक मल्टीप्लेयर वर्जन है जो कि तुम लोगों ने देखा ही होगा, सीधे प्ले स्टोर पर रीडायरेक्ट कर दे रहा है, तो उसको पूरा अलग ही कर दो, जो कि ये लोग शायद कर भी रहे हैं। तो भाई जो स्टोरी मोड है इसमें और सारे मिशन ऐड करो और लंबे लंबे करो, एक पूरा प्रॉपर स्टोरी बेस्ड गेम बना दो, जस्ट लाइक जैसे वॉकिंग डेड हो गया, और भी कई सारे गेम्स हो जाते हैं स्टोरी बेस्ड पूरे। ग्रैनी तो बहुत छोटा है वो तो, या तो ग्रैनी की तरह ये लोग बनाते हैं, लेकिन उसके जैसा बनाने का ही इन लोगों ने कोशिश किया शायद, तो एकदम फेल रहे हैं। तो इसके फ्यूचर में ये अब वो तो भाई कंपनी ही जाने वो क्या क्या कर सकती है। अब बात करते हैं थोड़ा सा इस कंपनी के बारे में। भाई देखो इस कंपनी के थोड़े से हमने बैकग्राउंड इन्फो चेक करी तो इन लोगों ने मतलब I think कि कोई बहुत बड़े बड़े टाइटल्स इन लोगों ने खुद बनाए हैं, डेवलप भले ही किए और दूसरे गेम्स को जिन्होंने, और जो दूसरी कंपनीज है उन्होंने जो दिया, इन्होंने डेवलप भले ही किया है, लेकिन I think in लोगों का कोई खुद का नया कोई पुराना गेम है जो बहुत अच्छा है, जो कि इन्होंने बनाया हो।
तो हो सकता है आगे चल के लोग बना लें, लेकिन जो इनका फ्लैगशिप टाइटल था भाई, हमको उम्मीद थी कि कुछ अच्छा मिलेगा, लेकिन भाई क्या बता सकते हैं, इससे अच्छा तो जो इंडिया का गेम था राजी, ये इससे बहुत ज़्यादा अच्छा था। इसके पहले आया था उससे बहुत अच्छी गेम थी वो एंड्रॉयड वाली। खैर वो सब छोड़ो, तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। वैसे तो हम लाइक करने को कहते नहीं, लेकिन हम कह रहे हैं क्योंकि आज पंद्रह अगस्त है तो इतना तो कर ही सकते हो आज के दिन। और इस वीडियो को और शेयर करो, लोगों को डिटेल में पता चले कि ये गेम क्यों फेल हुआ, मतलब क्यों फॉल डाउन हो गया। अब ये देखो वीडियो हमारा बनाने का कोई खास चांस था नहीं, लेकिन इस समय क्या चल रहा है इस गेम का, क्या रियलिटी है, क्या मतलब ग्राउंड बेस्ड मतलब इन्फो चल रहा है दुनिया में, वो हमारा बताना फर्ज था। तो अच्छा लगा तो लाइक करना। मिलते हैं किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I go.